दोस्तों, जितने भी सेक्स टाइम बढ़ाने वाली टैबलेट्स होती हैं, चाहे वो टाडलाफिल हो या सिल्डेनाफिल हो या फिर जिसको हम वाइग्रा, सुहागरा, पता नहीं अलग अलग नाम से जानते हैं, ठीक है, अलग अलग ब्रांड्स की नाम से आती है दवाइयाँ, ठीक है। तो बहुत से लोगों में ये कंफ्यूजन होती है कि ये दवाई कैसे काम करती है, क्या काम होता है इसका। बेसिकली बहुत से लोग इसको सेक्स टाइम बढ़ाने के लिए भी लेते हैं, लोग सोचते हैं कि यार ये लेने के बाद मेरा टाइम बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में यही बात करने वाला हूँ मैं कि ये दवाई कैसे काम करती है और बेसिकली इसका क्या काम होता है, ये काम क्या करती है दवाई, ठीक है। तो उसके लिए वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा आपको, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr.Manish Sharma और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आयुर्वेदा किंगडम। दोस्तों, ये दवाई है नॉर्मली लोग अपने सेक्स को एंजॉय करने के लिए लेते हैं, या बहुत से लोग जो जिनको इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम होती है वो ये दवाई लेते हैं। पर लोगों को ये समझ में नहीं आती चीज़ कि ये जो दवाई होती है बेसिकली इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए होती है। दवाई को आप अगर आप गूगल पे सर्च करोगे, सिल्डेनाफिल हो चाहे टाडलाफिल हो, इसका यूज़ क्या होता है, तो ये सिर्फ और सिर्फ इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए यूज़ होती है, ना कि प्रीमेच्योर इजैकुलेशन या जिसको हम शीघ्र पतन या जिसको टाइम की कमी है, वीर्य जल्दी निकल जाना जिसको कहते हैं, उसके लिए नहीं होती है। इसका मेन यूज़ होता है वो होता है इरेक्टाइल डिसफंक्शन में, जहाँ पे पेनिस में इरेक्शन की कमी आ रही है, ठीक है। अब ये आपके मन में ये सवाल होगा कि वहाँ कैसे काम करती है, तो बेसिकली क्या करती है दवाई, आप ले ली, ले ली दवाई, ठीक है, लेने के बाद ये दवाई आपके जो हार्ट है उसके अंदर, जो हार्ट का काम क्या होता है, ब्लड को पंप करना, ठीक है। अभी पेनिस में क्या होता है, कोई हड्डी तो होती नहीं है, मसल्स ही होती हैं, ठीक है, और उसके अंदर जो आर्टरीज होती हैं वो पेनिस के अंदर, उसके अंदर ब्लड फ्लो होता है, ठीक है। तो वो ब्लड फ्लो अगर प्रॉपर तरीके से होता है तो तो सब कुछ ठीक होता है, अगर वो ब्लड फ्लो ही अच्छे से नहीं जाएगा, वहाँ तक ब्लड ही नहीं जाएगा, तो पेनिस के अंदर इरेक्शन की प्रॉब्लम आती है। तो ये दवाई बेसिकली यही करती है कि आपके हार्ट है जो जो ब्लड पंप कर रहा है उसकी क्षमता को बढ़ा देती है, आपका हार्ट ब्लड फ्लो ज़्यादा करता है। आपने ली, जब भी ये दवाई ली है तो आपने फील किया होगा कि आपका हार्ट कुछ ज़्यादा धड़क रहा है, आपने खुद अप, अपनी जो दिल की धड़कनों को ज़्यादा महसूस किया होगा, ठीक है। तो ये दवाई आपके ब्लड फ्लो को बढ़ा देती है, जिससे आपके पेनिस तक पूरी तरह से ब्लड जाता है और इरेक्शन की जो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है। तो ये इसका बेसिक वर्क होता है, ठीक है। कुछ लोग इसको ड्रिंक करने के बाद लेते हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना करें, अदरवाइज इसके खतरनाक साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो बेसिकली ये काम ये दवाई यही करती है कि आपके ब्लड फ्लो को बढ़ाती है और पेनिस तक ब्लड को लेके जाती है। पेनिस में जो इरेक्शन की प्रॉब्लम आ रही है, लिंग में खड़ा होने में जो दिक्कत आ रही है उसको दूर करती है। तो ये काम बेसिकली इसका यही होता है, ना कि टाइमिंग को बढ़ाना। अब कुछ लोगों में टाइमिंग बढ़ता है, वो इसलिए बढ़ता है कि पेनिस अगर पूरी तरह से हार्ड होगा, प्रॉपर पूरा हार्डनेस अगर पेनिस में आएगी, तो उससे क्या होगा कि जो सेंसिटिविटी होती है पेनिस के ऊपर, ग्लांस पेनिस की, वो थोड़ी सी कम हो जाती है। सेंसिटिव जो हिस्सा होता है ना वो थोड़ा सा हार्ड होने के बाद सेंसिटिविटी कम हो जाती है, जिसकी वजह से आपको टाइमिंग में बढ़ोतरी महसूस होती है।
बाकी इसका काम टाइमिंग बढ़ाना नहीं होता है, ठीक है। आप ये चीज़ फील करोगे कि भैया आपने पहली बार जब सेक्स किया तो हो सकता है थोड़ा जल्दी हो गया हो, पर सेकेंड टाइम जब भी आप सेक्स करोगे, ठीक है, जब भी मीन्स थोड़ी देर बाद ही इस दवाई के उपयोग के चार घंटे का असर होता है इस दवाई का। अगर टाडलाफिल लेते हो तो शायद बाईस से तेईस घंटे का इसका असर रहता है, ठीक है। तो आप सेकंड टाइम जब भी सेक्स करोगे तो उस टाइम आप देखोगे कि आपका जो sex time है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, आप काफ़ी ज़्यादा देर तक लंबे टाइम तक सेक्स कर पा रहे हो। वो ऐसा इसीलिए होता है कि फर्स्ट टाइम आप जब सेक्स करोगे तो सेंसिटिव सेंसिटिविटी ज़्यादा होती है और सेकंड टाइम जब सेक्स करोगे तो वो सेंसिटिविटी और भी ज़्यादा कम हो जाती है, जिसकी वजह से आप लंबे टाइम तक सेक्स कर पाते हो, ठीक है। ये दवाई का बेसिकली बेसिकली वर्क यही रहेगा कि सिर्फ आप पहली बार सेक्स करोगे इरेक्शन आएगा, ठीक है। फिर जब दूसरी बार सेक्स करने का आपका मूड होगा, आपके दिमाग में सेक्स के विचार आएंगे तो पेनिस में वापस से इरेक्शन आ जाएगा जल्दी, क्योंकि ब्लड, जैसा कि मैंने बताया, ब्लड फ्लो बढ़ाती है, तो वो ब्लड जाएगा पेनिस तक और इरेक्शन जल्दी आ जाएगा, ठीक है। बहुत से लोगों में दिक्कत आती है कि इरेक्शन नहीं आ पाता है फर्स्ट टाइम सेक्स करने के बाद, तो ये दवाई सेक्स आपका इरेक्शन को बढ़ाती है और कुछ नहीं करती है, ठीक है। पर इसके साइड इफेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। बहुत से लोगों में ऐसा भी देखा जाता है कि जो थोड़ा बहुत इरेक्शन भी आ रहा होता है ना, वो भी ये दवाई की वजह से रेगुलर अगर आप ये दवाई लेते हो तो वो भी ख़त्म हो जाता है। तो आप नेचुरल वे अपनाइए, आर्टिफिशियल या केमिकल बेस्ड दवाइयों से कभी भी परमानेंट ट्रीटमेंट नहीं हो पाता है। अगर आप परमानेंट ट्रीटमेंट चाहिए तो आप कॉल कर सकते हैं, जानकारी के लिए नंबर मैंने दिया हुआ है, ठीक है। तो ये बेसिकली यही है कि मैं तो इतना ही सिर्फ इतना ही कहूँगा कि अगर आपको लेना है तो इसको तरीके से लीजिए, लिमिटेड डोज में लीजिए। अगर आप ज़्यादा डोज लेंगे तो इसका मतलब ये नहीं कि दवाई और ज़्यादा बढ़िया काम करेगी, उल्टा इसके साइड इफेक्ट्स ज़्यादा हो सकते हैं, है ना। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखिए, ठीक है। बाकी सेफ सेक्स कीजिए, इंजॉय सेक्स, सेक्स को एंजॉय कीजिए, और कोई दिक्कत आती है तो मैं बैठा हूँ, कोई दिक्कत नहीं, कॉल कीजिए, ठीक है। वीडियो में अगर कुछ भी अच्छा लगा तो मेक श्योर लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ ऐसी किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।